मैक्सवल के समीः मतलब माइक्सवलब मतलब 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 गणितीय हल्प राप्त किया बहूर्ट भात जो एक चीज लेक्रोमागेनेटिक वेब और इसके अस्तित कि लिख师 1965 प्रपोगेट करने के लिए उसे यानि संचरित होने के लिए मीडियम की ज़रूरत नहीं होती है लेसे ऊवर सब जानते हैं कि डाट राट सोती है अपका होता है यानि जवले सकाइंके परस्ट में होती या ऍापना मात лет संच्रित होने के लिए क्या चाहिए माध्यम कि आउसकता होती बिना मीडियम के यह कभी संच्रित नहीं हो सकती है तो वहां से यहां तक पहुचने के लिए अगर जब पार्ट किरी नहीं यह बिच में यह चीज़ तो कंफर्म हो गया कि यह मेकेनिकल नहीं हो सकती है यह यह अन्तरिक तरंगे नहीं हो सकती है यह उसके बाद में इस सब नियमों के आधार पर और एक नए बेप कि उनने परिकल्पना की जिसको नाम दिया गया एक प्रकार की तरंगे होती है जिसमें आपके एलेक्ट्रो यानि मतलब विद्दूत भी रहता है और चुमकिय वेक्टर भी रहता है यानि मैंनेटी वेक्टर विद्दूत वेक्टर दोनों होते हैं इस पर भी हम डिसकस करेंगे बस अगले टाफिक में तो कहने के मतलब है मैक्सवेल ने जो इस्तिर विद्दूत की और चुमकर्ट्व के आधार भूत नियमों का जो है सत्यापन किया उसके आधार पर या आप पूरा की अगर हम इसी में एक चीजा और इंक्लिवड कर देते हैं तो उस इस्तित में क्या होगा कि ये पूरी पूरी लेक्रो मगनेटिक वेव है जो की आप समझ सकते हुए फिजिक्स की एक बहुत बड़ी मतलब एक मेजर ब्रांच है उसके आधार वो तारी नियम हो जा देखते हैं इन चार नियमों यहां पर यह अपने पास रहे पहले बिद्दुत का गौष का नियम तो गौष के नियम में आपने देखा था इस तो प्रतम समीकरण भी कहते हैं ऐसे अगर आप से पूछ लिया घा साल यह कर चातर्त में समीकरण यह प्रतम समीकरण थाक्रान प्रत्स लिख और लिख यह under कई सारे जो नियम थे उन नियमों को इकठा लिख करके और उनका गणितिय प्रूप दे दिया ठीक है गणितिय प्रूप दे दिया और इन्हीं के आधार पर जो है इसमें थोड़ा सा संसोधन उन्होंने किया था हम लोग ने देखा दन लास्ट टाइम में इस परविपद्ध लिख होगा तो कोई रखा जाता है तो इस छेट्र से घिरा कुल आबेस यानि इस चेट्र से मौझरने वाली कुल भैदूद्ध होती है यह सोता है वह वह सोता है कि इस hasn't घूरी फूर जो आपेस है और उसका वोल ऑनवाई एक вариант गुना होता है यह यह प्रतम समीकरण भी कहते हैं इसके अमसार कहीं पर किसी प्रिष्ट से कोई आबेस भीरा हुआ है तो उस प्रिष्ट से होकर के गुजरने वाला जो पुल भाइदूद फ्लक्स होता है वह उस प्रिष्ट से घिरे आबेस क्यों का वन बाइए एक्सालम नाट गुना होता है यह आपको पता है पहले दूसरी चीज़ है दूसरा जो समीकरण है चुमकत का गौस का नियम इसमें क्या बताया कि चुमकत का गौस का नियम में जो होता है किसी प्रिष्ट से घिरा हुआ जो फुल चुमकिये फ्लक्स होता है फुल चुमकिये फ्लक्स होता है किसी प्रिष्ट से घिरा हुआ फुल चुमकिये फ्लक्स जो होता है हमें से कितना होता है सून होता है यह दूसरा नियम ने बता दिया तीसरा नियम कोई दूसरा नहीं बस आप ऐसे इसी को ध्यान रखेंगे फैराडे का नियम परीपस्ट से बद चुम्ड यह फ्लक्स में परिवर्तन होता है तो परिपस्ट में प्रेड्र बित्वुद्वाहक बल कारी करने लगता है ना प्रेड्र परिमार होता है वो चुम्किय फ्लक्स परिवर्तन की रिणात्मक्दर के बरावर होता है या आप ऐसे कह सकते हो प्रेडिर विद्दुत्वाहगबल सब्सक्राइब है यानि इडाट डी एल ठीक है इडाट डी यानि आपका है सकते हो कि जो या आपका जो बैदुत्व फ्लक्स में परिवर्तन हो रहा है जाए हम लोगों लास्ट टाइम में जब डिस्प्लेश्मेंट करेंट देखा था अलाकि आपको लिखना खाली कितने है क सब्सक्राइब करेंट करेंट कि कहीं पर फील्ड में परिवर्तन हो रहा था तो उस इस्थित में क्या होता है वहाँ पर एक परिवर्ती विद्धुत्वाहग बल भी वर्ग करने लगता है ठीक है चौधा जो समीकरण है वह है आपका एंपियर मैक्सवेल का परिपतिये नियम इसको हमने अच्छे से देखा लास्ट के वीडियो में आप आप देखिए एंपियर मैक्सवेल का परिपत मैं जो होता है उस प्रिष्ट से घिरी कुल ने ठारा का अम्यूनाट गुना होता है ऐसा कुछ पहले उन्होंने कहा था लेकिन बाद में इसी में संसुधन कर दिया मैक्सवेल ने उन्होंने क्या कहा कि नहीं वह ऐसा नहीं है जो किसी प्रिष्ट का जो कुल विद्धुत् किसी चुंकिये छेद्र के लिए उसका रिखिए समाकलन उस प्रिष्ट से घिरीकुल धारा अर्थात आप कैसे चालं धारा यानि कंडक्टिंग करें और उसके बाद में डिस्प्लेस्मेंट करें यानि विस्थापन धारा थीका आईडी उसके सम का यानि उसके योग का म्य गुना होता तो यह चीजें ती जो चांस अमिकरनोम ने